एस्ट्रो लवर्ज शिमारू एस्ट्रो चानल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकान को क्लिक करें हमारी लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए सूर्य के रत्न को कैसे दारण किया जाए इसके बारे में जानेंगे बारतिय जोतिश के अनुसार सभी व्यक्ति का जीवन सूर्य आदी नवग्रह से प्रभावित होता है और इन सभी ग्रह का उनके जीवन में प्रत्यक्षरूप से या अप्रत्यक्षरूप से असर होता है इसी असर को सकारात्मक बनाने के लिए कई उपाई किये जाते है कुछ ऐसी बाते जानते हैं जिससे आप यह पता लगा सकते हो कि सूर्य का रत्न माने जो आपके पांस है वह असली है या नंकली दर्शकों सूर्य का रत्न माने हाथ में लेने पर स्निग्द महसूस होता है यानि कि अपनी हतेली पर रखने से मानिक का रतना जल्दी से फिसलता है। इसके अलावा यदि आप किसी शीशे के बरतन में मानिक का रतना रखेंगे तो उसके आसपास चारो और लाल रंग की किरने दिखाए देगी। यदि आप किसी बरतन में गाय का कच्चा दूद भर कर उसमें मानिक रतन डालते हो तो वह दूद आपको हल्का गुलावी रंग का दिखाई देगा। दर्शको मानिक रतना रविवार के दिन सूर्य की होरा में कृत्तिका नक्षत्रा, उत्तरा फालगोनी नक्षत्रा, उत्तरा शाडा नक्षत्रा, रविपुष्य योग में, स्वर्ण में या फिर तामबे में धारन करना चाहिए। मानिक धारन करने से पहले उसे सूर्य के वीज मंद्र जो इस प्रकार है ओम, राम, हरिम, राम, सह, सूर्या ये नमाह इससे अभिमंद्रित कर लेना चाहिए और सूर्या का रतना मानिक धारन करने के बाद नियमित रुप से हर रोज तिन माला गायत्री मंद्र का जाप करना चाहिए और सूर्य को नियमित रुप्षे अर्ग्य देना चाहिए इसके अलावा सूर्य का रत्ना मानेक धारण करने के बाद सूर्य से संबंदित समगरियों का द्रवियों का आपको दान दिना चाहिए जैसे कि लाल कपड़ा, लाल कुष्प, तामवे या सुवर्न से बनी ह कोई कोई चीज रक्तचंदन, केसर, इत्यादी, दर्शको मानेक धारण करने से राज की अक्षेत्र में जो लोग अच्छी कार्खिर्दी बनाना चाहते हैं उन्हें बहुत ही अच्छा फल प्राप्त होता है, विशेश रूप से मानेक धारण करने से संतान संबंदित ज्य पर दाउनलोड करें शिमारू एस्ट्रो एप, एटल धीटी एच पे सब्सक्राइब करें एस्ट्रो वानी चैनल, डिश टीवी और धीटो एच पे सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया चैनल